हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है SOL Solutions. मैं चंदन कुमार हाजिर हूं आप सभी के सामने अपनी एक और नई वीडियो के साथ। सो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो मास्टर ऑफ political science के स्टूडेंट्स हैं, चाहे वो ignou में पढ़ते हैं या फिर वो ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो SOL रेगुलर या फिर किसी भी ऐसे कॉलेज में पढ़ते हैं जिन्हें लोकतंत्र के प्रक्रियात्मक और सत्तावाचक लोकतंत्र के प्रकार को पढ़ना है। तो भाई आज की ये नई वीडियो उन सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है, चाहे वो मास्टर्स के स्टूडेंट हैं या फिर वो graduation के स्टूडेंट हैं। हम यहाँ पर डीप से बात करने वाले हैं स्पेशली MPS001 और MPS003 के जो भी स्टूडेंट्स हैं, क्योंकि फर्स्ट ईयर में तो ये सब्जेक्ट होता ही है और ये क्वेश्चन आप लोगों को दोनों सब्जेक्ट में कॉमनली आपको देखने को मिलेगा। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसके अंदर हम डीप से बात करेंगे। आज ये क्वेश्चन आप लोगों का कंप्लीट आ जाएगा, चाहे लॉन्ग क्वेश्चन में आए या शॉर्ट क्वेश्चन में आए, आप सभी को कंप्लीट करना है। इससे पहले सो स्टूडेंट्स, ये आपकी जो MPS बुक है 001, उसका बुक नंबर 1 की दो नंबर 2 यूनिट है। इसमें हम आप लोगों के लिए पहले ही लोकतंत्र का क्या अर्थ होता है ये आप लोगों को समझा चुके हैं और ये पूरी की पूरी रूपरेखा है कि आपको इसमें क्या-क्या पढ़ना है। हम सिर्फ इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात करेंगे तो हम इसके बारे में पढ़ने वाले हैं। इसके अलावा और भी कुछ क्वेश्चन हैं जो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, हम आपको अभी क्लियर कर देना चाहते हैं। तो भाई कई बारी लोकतंत्र की संकल्पना आपके अधिकार, समानता और स्वतंत्रता के साथ जोड़कर भी आप लोगों से एग्जाम में क्वेश्चन बनाया जाता है, बट यहाँ पर इस वीडियो में हम सिर्फ आपके प्रक्रियात्मक लोकतंत्र और सत्तावाचक लोकतंत्र के बारे में डीप से बात करने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं।
सो वीडियो।
सबसे पहली बात आप सभी को ये क्लियर होना चाहिए कि लोकतंत्र होता क्या है। यहाँ पर मैं आप लोगों के लिए थोड़े से संदर्भ में बताता हूँ कि जो लोकतंत्र है उसमें सिंपली हम ये समझते हैं कि भाई जनता का शासन होता है। जनता प्रत्येक निर्णय में अपनी भागीदारी को सुनिश्चित करता है। जनता के द्वारा प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से जहाँ पर भी लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था होती है वहाँ जनता की शासन व्यवस्था में भूमिका होती है। लोकतंत्र की बात करें तो लो-, लोकतंत्र जो है मैंने आपको जब पढ़ाया था तो वो आपको मैंने दो टाइप्स बताए थे। पहला टाइप्स वो बताया था जो प्राचीन लोकतंत्र में था, कहाँ पर था? प्राचीन एथेंस में था। वहाँ पर क्या प्रकार बताया था मैंने आपको, आपको बताया था कि वहाँ पर जब भी कोई लोकतांत्रिक या फिर कोई भी निर्णय अगर लिए जाते थे तो सार्वजनिक सभाएं बुलाई जाती थी और उन सभाओं के अंदर क्या होता था कि भाई लोगों की आम राय पूछी जाती थी और बहुमत के आधार पर क्या होता था, निर्णय लिया जाता था। परंतु अगर हम ये सब देखें तो वो उस समय ये इतनी कुशलता से इसलिए पूर्वक हो जाता था क्योंकि उस समय की जो जनसंख्या थी वो बेहद कम थी। और अगर हम बात करें एक जो शासन व्यवस्था का जो क्षेत्रफल है वो भी ज़्यादा नहीं होता था। परंतु आधुनिक समय में इसके विपरीत दोनों चीज़ें, आज क्षेत्रफल देशों का बहुत बड़ा है, बहुत बड़े बड़े देश ऐसे हैं, लोकतांत्रिक देश हैं। जैसे भारत की बात करें तो भारत को अगर हम देखें तो भारत में लोकतंत्र है। एक ही दिन में सिर्फ यूपी जैसा एक स्टेट जो है वहाँ पर ही पूरा का पूरा एक ही दिन में पूरा का पूरा इलेक्शन नहीं हो पाता, क्योंकि काफ़ी बड़ा स्टेट है, काफ़ी ज़्यादा जनसंख्या है, काफ़ी ज़्यादा सुरक्षा की आवश्यकता पड़ती है। तो इस वजह से हम देखते हैं चुनाव कई चरणों में होता है। तो इसी वजह से हम ये पाते हैं कि भाई आधुनिक समय में जनसंख्या अधिक होने के कारण और जनसंख्या ज़्यादा होने के कारण में, क्षेत्रफल भी ज़्यादा होने के कारण में क्या है कि हर एक मामले में, जैसे प्राचीन नगर एथेंस में लोकतंत्र का प्रत्यक्ष उदाहरण मिलता था, जहां पर सभी लोग एक साथ बैठकर अपने निर्णय ले लेते थे बहुमत के आधार पर, ये आधुनिक समय में नहीं दिखाई देता हमें। ये एक प्रत्यक्ष लोकतंत्र था जिसमें जनता सीधे सुनिश्चित करती थी कि भाई किस प्रकार के निर्णय लेने हैं, किस प्रकार के निर्णय नहीं लेने हैं। लेकिन अगर हम बात करें तो आधुनिक युग में हम जनसंख्या ज़्यादा होने के कारण में और क्षेत्रफल भी अधिक होने के कारण जनता क्या करती है, अपने प्रतिनिधियों को चुनती है। अब ये जो प्रतिनिधि होती है वो एक ऐसी शासन व्यवस्था बनाते हैं जो प्रतिनिधित्व की सरकार होती है, जनता की एक ऐसी सरकार, एक ऐसा संगठन बनाती है और जिसकी वजह से वो जनता अगर जिनको भी चुनती है वही आगे संसद में, विधानसभाओं में या फिर जो वहाँ की विधान पालिका है, विधानमंडल है, उसके अंदर आते हैं और अपने लोगों का वो प्रतिनिधि करते हैं। और साथ ही साथ अगर वो ठीक ढंग से कार्य नहीं करते, अगर उनके निर्णय जनता के हित के लिए नहीं होते, तो जनता आने वाले समय में उनको हटा भी देती है। तो भाई ये जो लोकतंत्र होता है, ये लोकतंत्र का एक जो प्रकार है, जो आधुनिक लोकतंत्र है, ये क्या होता है, ये आपका प्रक्रियात्मक लोकतंत्र का प्रकार है जिसमें हम अप्रत्यक्ष चुनाव देखते हैं, परंतु हम कई लोग इसकी आलोचनाएं करते हैं। अब यहाँ पर ये चीज़ें बहुत ज़्यादा आपको समझनी है। बहुत से लोग आधुनिक लोकतंत्र या अप्रत्यक्ष लोकतंत्र को लोकतंत्र की संज्ञा नहीं देते। उनका ये कहना है कि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो हमारे समाज में रह रहे होते हैं, जो चुनाव में वोट डालते हैं, परंतु वो अपने जो आधुनिक समय में अपने समाज को बिल्कुल भी समय नहीं दे पाते। एग्जाम्पल के लिए मजदूरों की बात करते हैं। मजदूर एक ऐसा वर्ग है समाज का जो पूरा दिन अपने मजदूरी के लिए सुबह उठता है, फिर खाना पीना खाता है, अपने जॉब पे जाता है, मजदूरी करता है, शाम को आता है, बाजार जाता है, सब्जियां लाता है, अपने परिवार के साथ रहता है, रात को सो जाता है और सुबह यही प्रक्रिया चलती रहती है, चलती रहती है। उसी अपने पेट भरने के और अपने परिवार के भरण पोषण की वजह से उसे समाज में ना तो उसे अवकाश मिलता है, यानी छुट्टी भी नहीं मिल पाती है, जिस वजह से वो लोकतंत्र में सिर्फ उस दिन ही उसे भूमिका मिलती है।
जिस दिन उसको अपने प्रतिनिधि को चुनना चुना हो, चुनना होता है तो वो सीधा जाता है, व्यक्ति को चुनता है और सीधा फिर अपने कार्य में वैसे ही लग जाता है। तो इस तरीके से हर एक व्यक्ति जो है वो अपने, अपनी उसकी क्या मांगे हैं वो अपनी जनता तक कई बार पहुंचा ही नहीं पाते। तो आधुनिक समय में जो आधुनिक लोकतंत्र है इसकी सबसे बड़ी कमी हम देखें तो यही होती है। ये जो प्रतिनिधियों को अधिकार प्राप्त होते हैं, कई बार ये जो प्रतिनिधि होते हैं ये अपने मनचाहे निर्णय लेते हैं और अपने मनचाहे निर्णय की वजह से ये कई बार ऐसे लोगों का ही समर्थन करते हैं जिनकी वजह से इनकी राजनीतिक पार्टियां या इनको शक्ति प्रदान होती है। और ज़्यादातर राजनीतिक पार्टी और ज़्यादातर जितनी भी चुनावी गतिविधियां हैं उसमें अमीर लोगों का ही वर्चस्व रहता है। तो इसीलिए ज़्यादातर इन सरकारों की जो भूमिका होती है वो सिर्फ अमीर लोगों के लिए ही होती है, ना कि गरीब लोगों के लिए। तो इस तरीके से हम ये कह सकते हैं जो वर्तमान समय में हमारी प्रतिनिधित्व सरकार होती है वो लोकतंत्र को धारण तो कर लेती है, परंतु लोकतंत्र का सही रूप में संचालन है वो बिल्कुल भी नहीं हो पाता है। ऐसी संस्थाएं तदनुसार कई बार हमें देखना चाहिए कि लो, सिर्फ लोकतंत्र जो है सिर्फ संस्थाओं को या संस्थाओं को कार्य देने से ही लोकतंत्र नहीं होता। लोकतंत्र का मतलब ये होता है कि भाई जो जनता ने जिस प्रतिनिधि को चुना है वो अमूर्त रूप से उस जनता के लिए अच्छे ढंग से कार्य करे, संवैधानिक दायित्वों का पालन करे। कई बार क्या होता है कि ऐसे जो नेता होते हैं जब चुन के जाते हैं तो वो अपने संवैधानिक दायित्वों का पालन नहीं करते, और जब अपने संवैधानिक दायित्वों का पालन नहीं करते तो अगली बार जब कभी भी इलेक्शंस होते हैं तो वहाँ पर लोकतंत्र अपना असली रंग दिखाता है और ऐसे व्यक्तियों को शासन गद्दी से हटा दिया जाता है और फिर नई सरकारें चुनी जाती है। ये आपका प्रक्रियात्मक लोकतंत्र होता है। मेरे ख्याल से आप लोगों को ये बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। यहाँ पर हमने आप लोगों को अच्छी तरीके से इसके अंदर समझाने का भी प्रयास किया है। इसके साथ इसके अलावा कुछ ऐसे लोग होते हैं हमारे समाज में जो बहुत कम पढ़े लिखे होते हैं। अब यहाँ पर आप समझना अच्छी तरीके से, है ना, जिसके एग्जाम्पल मैं दे रहा था आपको मजदूरों के रूप में, वो अभावग्रस्त जीवन जीते हैं और ऐसे लोगों के लिए लोकतांत्रिक जो अधिकार है वो बिना आर्थिक समानता के वो कोई फ़ायदा नहीं है। ऐसे लोगों को अगर हमारे समाज में आर्थिक समानता नहीं है तो लोग अपनी राजनीतिक भूमिका को सुनिश्चित नहीं कर पाते। एक मजदूर कभी भी प्रतिनिधि नहीं बन पाता, एक मजदूर कभी भी उच्च दर्जे की शिक्षा ग्रहण नहीं कर पाता। अब जब वो एक उच्च दर्जे की शिक्षा को ग्रहण नहीं कर पाता है तो वो कभी भी एक अच्छा एक राजनेता नहीं बन सकता, अपने अधिकारों का अच्छा उपयोग नहीं कर सकता और एक अच्छा नागरिक भी कभी नहीं बन पाता। इस वजह से जो ये अभावग्रस्त जीवन जीते हैं गरीब लोग, तो भाई इन लोगों को काफ़ी मुश्किल हो जाता है कि भाई ये अपने जीविका को सुनिश्चित करें। इसीलिए।
ऐसे लोगों के लिए हमें आर्थिक और सामाजिक दोनों समानता लानी होगी। बहुत से समाज में महिलाएं, समाज का एक ऐसा हाफ रेशियो है हमारे समाज का, लेकिन उनको भी पुरुष प्रधानता के कारण समाज में स्वतंत्रता नहीं है। जहाँ पर उनके पति, हस्बैंड, पिता या पुत्र जहाँ पर भी उन्हें बोलते हैं कि भैया इन राजनीतिक पार्टियों को वोट देना है, वो सिर्फ उन्हीं राजनीतिक पार्टियों को ही वोट देते हैं। प्रत्येक वर्ग जो है वो समाज का, उनके लिए क्या चाहिए? उनके लिए सत्तावादी लोकतंत्र चाहिए। सत्तावादी लोकतंत्र का मतलब क्या है कि समाज में सिर्फ ऐसे लोगों के हाथ में सत्ता रहे, बाकी सभी के पास में आर्थिक समानता हो जाए, ताकि हर कोई अपने अधिकारों का बराबरी प्रयोग कर सके। और हमारी सरकार भी इस चीज़ को सुनिश्चित करे कि भाई प्रत्येक व्यक्ति के लिए आवश्यक क्या चीज़ें हैं, हमें सिर्फ वही करना है। अगर प्रत्येक व्यक्ति के लिए रोज़गार आवश्यक है तो हमें सिर्फ रोज़गार के क्षेत्रों में कार्य करना है। अगर प्रत्येक व्यक्ति के लिए शिक्षा के क्षेत्र में कार्य करना चाहिए तो शिक्षा के क्षेत्र में कार्य किया जाएगा। इससे क्या होगा कि भाई लोकतंत्र की जो शक्ति है उसमें ऐसे लोग जो कमज़ोर वर्ग था, जो लोकतंत्र में जिन व्यक्तियों को अपने अधिकार नहीं मिल पा रहे थे, आर्थिक समानता होने के बाद में ये सत्ता समाज के प्रत्येक वर्ग के पास चली जाएगी और एक प्रत्येक वर्ग अपनी बराबर की भूमिका को निभा पाएगा। वे सभी लोग जो आर्थिक असमानता से जूझ रहे हैं और लोकतंत्र के क्रियान्वयन में एक संकट का भी कार्य करते हैं। देखिए हमारे समाज में मैं आपको बताता हूँ, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो मिडिल क्लास से भी नीचे दर्जे के हैं और वो गरीब किस्म के हैं। वो लोग अपने रोज़मर्रा के जीवन में इतने व्यस्त होते हैं कि वो राजनीतिक भागीदारी को सुनिश्चित नहीं कर पाते और इस वजह से कुछ एक समाज के वर्ग ही हमेशा उन पे शासन करते रहते हैं। असल में समाज की क्या आवश्यकता है ये उनको इस बारे में वो तय करना उनके लिए मुश्किल हो जाता है और वो गरीब कल्याण के लिए कार्य भी नहीं कर पाते, क्योंकि उन्हें अमीर लोगों ने चुनने में मदद करी है उनकी शासन व्यवस्था में, तो उन लोगों के लिए भी ये बहुत ज़रूरी बन जाता है कि वो अमीर लोगों के लिए कार्य करें, ऐसी नीतियाँ बनाएं जो अमीरों को तो फ़ायदा पहुंचाएं पहुंचाएं, साथ ही साथ उनका जो वोट बैंक है उसको भी बढ़ाएं। ऐसे समाज में बहुमत के आधार पर ही सिर्फ निर्णय होते हैं। धर्म, जाति, वर्ग, इन कारण से छोटे लोगों पर कई बार या जो कम संख्या में लोग होते हैं उनके ऊपर ध्यान नहीं दिया जाता, क्योंकि उनको पता है कि भाई इन मिडिल क्लास लोगों को क्या चाहिए, सिर्फ इनके लिए बेसिक से कार्य करने हैं, इनके लिए सड़कें बनाना है, पानी की व्यवस्था करनी है, सिर्फ ये काम करना होता है इनके लिए। तो इस तरीके की चीज़ें हमें यहाँ पर देखने को मिलती है, क्योंकि वोटों की संख्या जो अमीर लोगों की कम होती है तो इनका विरोध भी बहुत ही कम लोग पढ़ पाते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग सिर्फ अपने जो इनकम है, इनकम को ही अर्न करने के लिए, अपनी जो भी सैलरी है उसको अर्न करने के लिए पूरा का पूरा दिन निकाल देते हैं अपने फिर बच्चों की शिक्षा, अपना स्वास्थ्य इस पे ही। तो इस तरीके से ऐसे लोग जो है उनके कभी भी कल्याणकारी कार्य नहीं होते और हमेशा उनके कार्यों में हमेशा देरी देखने को मिलती है। तो भाई ये आप लोगों के लिए एक प्रकार था। जब ऐसा शासन व्यवस्था होगा, जब आर्थिक समानता हो जाएगी, वो सत्तावादी लोकतंत्र हो जाएगा। और प्रक्रियात्मक, प्रक्रिया लोकतंत्र जो होता है इसका टाइप मतलब सिंपल सा है, जो आधुनिक लोकतंत्र है। आधुनिक लोकतंत्र में लोगों के बीच में आर्थिक समानता होना चाहिए। ये बस इस टॉपिक जो है पूरी तरीके से इस पे बेस्ड था। मुझे ऐसा लगता है कि आज के इस वीडियो से आप लोगों लोगों ने हमारे टेलीग्राम ग्रुप्स को ज्वाइन नहीं किया है तो भैया आप उसे ज्वाइन कीजिए।
फिलहाल अगर आपको बहुत वैल्यू।
वहाँ पर आप लोगों के लिए जो डाउट्स सेशंस वगैरह होते हैं वो सब के सब आप लोगों के लिए लाए जाते हैं, तो आप अपने डाउट्स को वहाँ पर क्लियर करा सकते हो, अपने कोई भी क्वेरी हमारे से शेयर कर सकते हो, या फिर Instagram पर आप हमें फॉलो भी कर सकते हो। चलिए गाइस, मिलते हैं हम आपसे अपनी अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।